नमस्कार, कैसे हैं? नमस्कार, मैं हूँ rakesh, आप लोग के सामने स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। पीछे लगा हुआ dsssb का syllabus, dsssb के लगभग सभी वैकेंसी जो अलग अलग पदों की आई थी उसके लिए टेंटेटिव syllabus निकाला है dsssb ने, तो धन्यवाद है इसका, बिकॉज पहली बार ऐसा इतिहास में हो रहा है कि आपको dsssb का syllabus मिलेगा। आ, पहले कभी ऐसा syllabus नहीं इस तरह से दिया नहीं जाता था, और इसी वजह से dsssb के जो, के जो एग्ज़ाम्स होते थे वो कहीं से भी आ सकते थे, बड़े ही आ, ये बहुत बड़े कैनवास पे वो एग्ज़ाम होते थे, कुछ भी पूछा जा सकता है, और एक बहुत बड़े स्विंग होते थे उसमें। मतलब कुछ भी, अगर आप 2017-18 का dsssb का पेपर देखें, लास्ट वाला जो लास्ट ऑफलाइन पेपर था, उसमें टोटली कॉमर्स की चीज़ें आ गई थी सोशल में। फिर ऑनलाइन परीक्षाओं में आप देखेंगे हर साल कोई ना कोई सब्जेक्ट डोमिनेंस में रहता था। तो ये बेहतर चीज़ें हैं और ये मुझे सही लगा। और syllabus जब देखा तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगा उन स्टूडेंट्स के लिए जो sst के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। बहुत ही, आप ये तो नहीं बोलेंगे कि डिक्टो इसी में से ही आएगा इतना, क्योंकि इन्होंने एक वर्ड लगा दिया इंडिकेटिव, तो मतलब इसके इर्द गिर्द रहेगा। ऐसा नहीं कि यहाँ से नहीं, इससे इसके बाहर कहीं पूछेंगे नहीं, केवीएस वगैरह या और जो में होता है इसमें बाहर से पूछने की संभावनाएँ हैं, लेकिन स्टिल इन्होंने ये एक ये जेनर दे दिया है कि इस, इस, इस क्षेत्र में आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो पहले तो चैनल में पहली बार अगर आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। टीचिंग संबंधी सभी परीक्षाओं के लिए यहाँ प्रिपरेशन होती है। पिछले लेक्चर अगर आपने नहीं देखा है, tgt social science की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो जरूर देख लीजिएगा। मैंने उसमें बताए थे की सब्जेक्ट्स जहाँ से हमको काम करना है। उसके बाद मैंने बताया था कि किस तरीके से हम क्वेश्चन फ्रेम करेंगे, किस तरह से एनसीईआरटी से क्वेश्चन फ्रेम करने होते हैं चैप्टर वाइज। और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोगों ने देखा होगा, टेलीग्राम ग्रुप भी जो अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप एम विद rakesh सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप, जरूर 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 ज्वाइन कर लीजिए। उस चैप्टर की पीडीएफ आ चुकी है, कैसे हम लोगों ने एक एक पेज से समरी बनाई, कैसे एक एक पेज से हम लोगों ने क्वेश्चंस बनाए, इंट्रोडक्शन के पेज से कैसे क्वेश्चन बनते हैं आपके सामने था। ठीक, तो पहली बात तो हमको कि ना एक नजरिया बदलना होगा एनसीईआरटी पढ़ने का। सभी लोग एनसीईआरटी पढ़ते हैं, प्रश्न भी एनसीईआरटी से आते हैं, लेकिन हवा भी नहीं लगती, इवन ये भी पता नहीं लगता कि ये प्रश्न एनसीईआरटी से आया भी था कि नहीं। तो उस डिटेल के साथ आप जब उन प्रश्नों की संख्या, प्रश्नों के क्वालिटी को देखेंगे, आपको समझ में आएगा कि हाँ उसमें मेहनत हुई है। अब syllabus आ गया है तो चीज़ें थोड़ी आसान हो गई हैं। syllabus काफ़ी डिटेल में मुझे देखने में लग रहा है, इसको डिस्कस कर लेते हैं, क्या क्या आपकी अप्रोच होनी चाहिए, कैसे चीज़ें लेके चलनी चाहिए। इन इस syllabus से लगभग लगभग 90 से 95 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, है ना, जैसा कि dsssb कर रहा है। तो 4 से 5 क्वेश्चन, 7 क्वेश्चन जो है वो पेडागोजी के, वो ऐसे ही चलना ना, कोई दिक्कत नहीं होगी उसमें, बिल्कुल आपका फोकस यहाँ होना चाहिए। और जो पार्ट 1 है, पार्ट 1 के लिए आपको नॉर्मली प्रिपेयर करना पड़ेगा 20 हिंदी, 20 जीएस, 20 मैथ, 20 रीजनिंग और 20 इंग्लिश। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें जो हिस्ट्री के पोर्शन पे इन्होंने बात कही हुई है पहले, अब हिस्ट्री के पोर्शन से मैं बताऊंगा कि कहाँ से कंटेंट दिया गया है, किस पोर्शन को इन्होंने पकड़ा है, उसका ध्यान देना पड़ेगा।
अभी तक क्या होता था कि टीजीटी में ना नाइन्थ का बड़ा बोलबाला रहता था sst में नाइन्थ का और टेंथ का। अब इसमें पहला टॉपिक देखिए, मैंने, मेरा पिछला वीडियो अगर आप मेरा देखेंगे, उसमें इस syllabus के आने से पहले मैंने एक एक वाक्य बता दिया था कि क्या क्या चीज़ें, किस टॉपिक में क्या क्या चीज़ें हैं। अभी देख लीजिएगा वो, जबकि आज तक dsssb का syllabus नहीं आया, ये सिर्फ पास्ट पेपर के एक्सपीरियंस के आधार पे मैं बता रहा हूँ। मैंने उसमें एक वर्ड बोला था कंटेम्प्रेरी इंडिया, समकालीन भारत, और इसमें समकालीन भारत को ही सबसे ऊपर दिया गया है। समकालीन भारत मतलब आज़ादी के बाद से लेके वर्तमान समय तक का भारत, वर्तमान समय मतलब सन 2010 तक का भी लगा लीजिए आप। उसमें अभी देखना होगा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कैसे आए, है ना, ये वर्ल्ड हिस्ट्री का पोर्शन है बेसिकली। इकोनॉमिक डिप्रेशन, जो ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन था उन्नीस सौ उनतीस वाला, उसकी बात होगी। लेबर और पेजेंट क्लास, ये फिर आप चले जाएंगे रेवोल्यूशन एरा से लेके हमारे जो मार्क्सिज्म की जो थ्योरीज थी या जो शोषित और जो शोषक वर्ग था, है ना, बुर्जुआ वर्ग का क्या रोल था, इसके ऊपर बात करेंगे। Growth of industries in India in twentieth century, modern India का एक पोर्शन रहेगा जो इकोनॉमिक के साथ लिंक होगा, वो पोर्शन है ये। Feature of colonial society in India, हमारी जो औपनिवेशिक भारत था उस समय की हमारी सोसाइटी कैसी थी। अब ये कहाँ से मिलेगा? ये मिलेगा ट्वेल्थ की हिस्ट्री से, ठीक। बहुत छोटा सा पोर्शन मिलेगा ट्वेल्थ की इकोनॉमिक्स से, जो मैक्रो इकोनॉमिक्स वाली बुक है ना, ठीक है। मैं इस पूरे syllabus को कंठस्थ करा दूंगा आपको कंटेंट वाइज कि कैसे प्रश्न करने हैं। प्रश्नों की हम इतनी झड़ी लगा लेंगे, इसके लिए कम से कम हमें दस से पंद्रह हजार क्वेश्चन करने हैं। और प्लीज आप ध्यान दीजिएगा, जीएस से थोड़ा डिफरेंस, डिफरेंट रहेगा। इन्होंने कुछ पोर्शन तो प्योर जीएस लगा दिए, जैसे कि इन्होंने पॉलिटिकल बहुत अच्छा लगा कि बहुत आसान कर दिया पॉलिटिकल को, उन्होंने सीधा सीधा कॉन्स्टिट्यूशन देके उठा के दिया पूरे के पूरा, है ना, तो वो चीज़ें आसान हो जाएंगी। कंटेम्प्रेरी हो गया तो इसमें ट्वेल्थ वाली बुक हमारी काम करेंगे, इलेवन ट्वेल्थ वाली। अब फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन मैंने टेलीग्राम ग्रुप में देखो कितना चैप्टर वाइज चौबीस पेजों पे हम लोगों ने इतने अच्छे क्वेश्चन, इतनी समरीज, इवन कोई आपको समरी नहीं देता होगा चैप्टर के हिसाब से, पेजेस के हिसाब से वो समरी कैसे तैयार करनी होती है, नोट्स कैसे तैयार करनी होती है, वो बताया। तो ये तो फ्रेंच रेवोल्यूशन तो ज्वलंत टॉपिक है, हमेशा क्वेश्चन आएंगे, ठीक, एक चैप्टर में क्लियर हो जाएगा ये। अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भारत का आ गया, आधुनिक भारत, स्ट्रगल, फ्रीडम स्ट्रगल। फिर रशियन रेवोल्यूशन के भी यहीं से लिंक हो जाएगा, यूरोप में जो समाजवाद आया उससे लिंक हो जाएगा, ये चैप्टर है ये नाइन्थ में भी टेंथ में भी, ठीक। फिर राइज ऑफ सोशलिज्म, ये अलग से पढ़ना होगा हमको, ये ना इसके लिए हमें कुछ अलग से ही बुक्स लेनी पड़ेंगी, वो देखनी पड़ेंगी। इलेवन ट्वेल्थ की बुक के अलावा भी हमें कुछ कंटेंट चाहिए होंगे, वो मैं आपको बताऊंगा बाद में। पहले तो देखो आप कितना सारा बोझ आ गया आपके सर पे नौवीं से बारहवीं की किताबों का, ठीक। दूसरा, ये सारा टेंथ क्लास में इसका, इसका ग्लिम्स दिया हुआ, हल्का हल्का ग्लिम्स दिया हुआ है टेंथ क्लास के एनसीईआरटी में। जर्मनी इटली में फासिज्म वगैरह जो आया था उसके ऊपर बात की गई है, इनके एकीकरण कैसे हुए, क्या क्या समस्याएं थी, प्रशिया जर्मनी क्या क्या चीजें बनी, ये ब्रशअप है वहां से। फिर वर्ल्ड वार कंटेम्प्रेरी इंडिया में आ जाता है, कंटेम्प्रेरी सॉरी वर्ल्ड में आ जाएगा ये कि वर्ल्ड वार वन और वर्ल्ड वार टू कैसे चीजें बदली। वर्ल्ड वार टू के बाद कोल्ड वॉर भी निकल के इसमें आ जाएगा, और वर्ल्ड वार वन आप लिंक कर दोगे जर्मनी वगैरह से के साथ भी, वर्साय की संधि हो गई या जो बहुत फेमस फेमस चीज़ें थी, या क्या सिचुएशंस बनी थी, मित्र राष्ट्र कौन थे, बहुत फैक्चुअल क्वेश्चन बनेंगे यहाँ से। मुझे, मैं जो देख रहा हूँ उसमें मुझे कि ये पोर्शन अगर मैं छोड़ दूँ तो बाकी मुझे ना बहुत ईजी लग रहा है syllabus इसका, ठीक है। और एक चीज़ और क्लियर हो गई, अब अपने को एंशियंट और मेडिवल इंडिया से दूर रहना है, वर्ल्ड और इंडियन जो मॉडर्न इंडिया है इस पर अपने को फोकस रखना है, हिस्ट्री पे। ये आपका syllabus बहुत रिड्यूस हुआ है, ठीक। इसके बाद अगर चलेंगे ज्योग्राफी के ऊपर, ज्योग्राफी में बेसिक ज्योग्राफी है, फिजिकल ज्योग्राफी का पोर्शन हो रहा है, स्टार्स, आपका ये सोलर सिस्टम, ये बेसिक सी चीज़ें हैं, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। उसके बाद एटमॉस्फेयर, ये सारी फिजिकल ज्योग्राफी हमारी आ गई। ये नाइन्थ क्लास के एनसीईआरटी से शुरू हो जाएगा, इलेवंथ क्लास के एनसीईआरटी में पोर्शन है ये, ठीक। ओशन, सबमरीन, बायोस्फीयर, ये सब कुछ है। अभी इंडियन ज्योग्राफी स्पेशली आ गई, बहुत आसान है। अगर अभी तक आपने ऐप इंस्टॉल नहीं किया तो ऐप इंस्टॉल जरूर कर लीजिएगा। एम कृति करके जो ऐप है उस पर सारा syllabus वाइज मैं कोशिश कर रहा हूँ कि दस से पंद्रह हज़ार क्वेश्चन का हम एक पूल, लैंड पूल तैयार करें, जो कि पूरा हमारा एक ज़मीन हमारी तैयार कर दे, इन प्रश्नों को लेकर आधारशिला तैयार कर दे। Because इसमें आपको ना, मुझे जो लग रहा है कि तीस परसेंट ही इसमें आपको एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन मिलेंगे। सत्तर से साठ फीस, साठ से सत्तर फीसदी प्रश्न मुझे ना सीधे स्ट्रेट दिखते हुए से लग रहे हैं। और ज्योग्राफी, और मैंने बोला ज्योग्राफी और हिस्ट्री ये आपका सिलेक्शन कराएगा, और मैं इस बात पे अभी भी अडिग हूँ, ठीक है। इसके बाद अगर हम देखें तो एग्रीकल्चर हो गया, मैन्युफैक्चरिंग हो गया, ठीक है, हमारी ह्यूमन ज्योग्राफी से, से जुड़ी हुई चीज़ें हैं। इसके बाद टेंथ क्लास में आप देखेंगे ना मिनरल्स वाला चैप्टर है, वहाँ से कई सारे फैक्चुअल क्वेश्चन मिल जाएंगे। हमारे पोर्ट्स कैसे हैं, हमारे मिनरल्स के लिए कौन कौन से अग्रणी स्टेट है, किस मिनरल के लिए कौन सा अग्रणी स्टेट है, हमारे किस रॉक में कौन से मिनरल्स मिलते हैं, कौन से और मिलते हैं, ये फैक्चुअल जाते हैं। इसके लिए हमें एक इंडिया की मिनरल बुक होती है, हर साल निकलती है या हर दो तीन साल पर भी निकलती है, तो लेटेस्ट वाली हम मिनरल बुक देखेंगे। कई बार आप गूगल करोगे ना आयरन में कौन सा स्टेट आगे है, रिजर्व और प्रोडक्शन अलग अलग है, तो भैया रिजर्व का अलग होता, रिजर्व के आंसर तो लगभग फिक्स होते हैं, लेकिन प्रोडक्शन हमेशा अलग अलग होता है, तो उसके लिए लेटेस्ट डेटा हमें पढ़ना पड़ता है, ठीक है। फिर life line of Indian economy क्या मस्त चैप्टर है, टेंथ क्लास में सीधे सीधे भारत की जीवन रेखाएं, भारत की अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं, ट्रांसपोर्टेशन लाइफ लाइन है ना, रेल रूट, रोड रूट, उसके बाद waterways, water highways, national highways, air route, ये सारा इसके ऊपर पूरा पढ़ना है अपने को। फिर डिजास्टर, यहाँ से क्वेश्चन है, ये केवीएस में भी टॉपिक था ये डिजास्टर मैनेजमेंट का, अच्छा है, इसके लिए हमें ना एनसीईआरटी से इतर भी पढ़ना पड़ेगा। अब चलते हैं कम्युनिकेशन, इजी क्वेश्चन है, कम्युनिकेशन के कुछ क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, पचास से सौ क्वेश्चन, उससे बाहर नहीं आएगा। अब आएगा इकोनॉमी का। इकोनॉमी अगर आप देखोगे ना तो इन्होंने बहुत ज़्यादा इकोनॉमी करीब जो इकोनॉमी का पोर्शन है सत्तर से पचहत्तर फ़ीसदी वो मैक्रो इकोनॉमिक्स जो बड़े मुद्दे होते हैं, गरीबी, बेरोजगारी, है ना, और भारत भारत के परिदृश्य में भारत की अर्थव्यवस्था, इसके क्षेत्र, इसके जो इसके जो कैटेगराइजेशन है प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी इसके ऊपर क्वेश्चन आपको देखेंगे, जैसे गरीबी आ गया, फिर पीपल एज ए रिसोर्स ये तो टॉपिक ही है कि मानव रिसोर्स के रूप में कैसे प्रयोग में आता है है ना? मानव भी तो रिसोर्स की तरह होता है, रिसोर्स बहुत प्रकार के होते हैं नेचुरल होते हैं मैनमेड होते हैं, है ना? मैनमेड रिसोर्स ह्यूमन भी उसी में है। अब कोई व्यक्ति जिसके पास कोई स्किल्ड ना हो तो वो रिसोर्स नहीं होगा, जिस व्यक्ति के पास स्किल्ड हो गई वो रिसोर्स हो गया। मैं अगर साधारण रूप से कुछ नहीं करूँ तो मैं कुछ नहीं हूँ, अगर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो मैं एक स्किल्ड हो, मैं एक रिसोर्स की तरह यूज कर रहा हो, हो रहा हूँ आपके लिए कि मैं कुछ चीज़ प्रदान कर रहा हूँ, है ना। अनएम्प्लॉयमेंट, हेल्थ, इसमें हमारे लेटेस्ट फैक्ट डेटा के साथ काम करना पड़ेगा। पॉपुलेशन में 2011 वाली सेंसस पे हम चलेंगे अभी लोग, ठीक है। पॉवर्टी एज ए चैलेंज, हाँ गरीबी का दुष्चक्र, कर्जे का दुष्चक्र, ये देखना होगा, ठीक है। एक बहुत अच्छी किताब है, मिरांडा कॉलेज की प्रोफेसर है उमा कपिला जी, तो शायद रिटायर हो गए होंगे, उनकी बहुत अच्छी किताब थी, मैंने पढ़ी कि इंडियन इंडिपेंडेंस के बाद इंडियन इकोनॉमी की क्या सिचुएशन रही है, और मैक्रो इकोनॉमिक्स के टॉपिक्स को बहुत अच्छे से कवर किया, लेकिन हाँ वो इंग्लिश मीडियम ही है। कोशिश करेंगे कि उसका हिंदी वर्जन आपको कुछ कुछ पॉइंट्स का देने की कोशिश करें। फूड सिक्योरिटी इन इंडिया, ठीक है, भारत में खाद्य सुरक्षा 2013 वाला बहुत इंपॉर्टेंट। फिर अभी जो कार्य चल रहे हैं आप देखोगे देश में तो चुनाव ही फूड सिक्योरिटी के ऊपर काफ़ी हद तक हो रहा है। डेवलपमेंट, ग्रोथ, डेवलपमेंट, ये सारा आ जाएगा। इसमें हमारी इलेवन ट्वेल्थ की मैक्रो इकोनॉमिक्स काम करेगी। यहाँ थोड़ी सा ना टेक्निकल टर्म्स को हमको पढ़ने पड़ेंगे सारे, जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी, सब क्या होते हैं। जो मैंने बताया था आपको वो पीडीएफ अपलोड हो गई है, वो एक, एक, एक दिन या एक आध दिन और लेगी आपको विजिबल होने में। वो बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करिएगा आप लोग, और बहुत हेल्दी बड़ी पीडीएफ है वो, थोड़ा दिल चाहिए आपको। अगर वो नहीं होगा तो मैं टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दूंगा कुछ लोगों के लिए। उसको अगर आप अच्छे से करेंगे तो ये इन विषयों में बड़ी मदद मिलेगी निश्चित रूप से आप लोगों को। मनी क्रेडिट, मुद्रा और साख, ये सीधे टेंथ क्लास का टॉपिक है, ये टेंथ क्लास का टॉपिक है, ये टेंथ क्लास का टॉपिक है, ये इलेवन ट्वेल्थ में अच्छा दिखेगा, ठीक। पावर शेयरिंग, ये तो सारा टेंथ क्लास का सिलेबस लिखा हुआ है इन्होंने, टेंथ क्लास का, नाइन्थ क्लास का सिलेबस लिखा हुआ है, बहुत ही आसान है। मैं मुश्किल से 10 से 12 घंटे के लेक्चर में हमारी पूरी कंप्लीट हो जाएगी ये। टोटल सिलेबस अगर हम देखें तो 100 से 150 घंटे के लेक्चर में हमारे टोटल सिलेबस हमारे फिनिश ऑफ होने चाहिए। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, आप लोग बहुत ब्लेस्ड हैं कि आप लोगों को इस, इस बार सिलेबस मिल गया है, बहुत ही ब्लेस्ड है। सबसे पहला काम क्या करिए, इसका प्रिंट निकाले घर में चिपका लीजिए। दूसरी चीज़, इन सिलेबस को एक बार, दो बार, तीन बार बढ़िया से पढ़िए, शांति से पढ़िए, और फिर अपन जो जो कर रहे हैं ना डेली बेसिस पे उसे टिक करना है, अपने को, अपने को टिक करना है। पहले हम इस पूरा सिलेबस पढ़ लें, उसके बाद हमें कहीं और झांकने की जरूरत होगी। सबसे पहले बेस बनाइए प्लीज़ एनसीईआरटी को। मैंने एक चैप्टर पढ़ा के आपको दिखा दिया टेलीग्राम ग्रुप में कैसे काम होता है, मेहनत करनी पड़ती है। देखिए जी, हाँ, लेकिन इतनी बड़ी मेहनत की नीड नहीं है कि आप छः महीने तक एनसीईआरटी पढ़ते रहें। एक महीने में आप सारी एनसीईआरटी को धुआँ कर सकते हैं और ऐसा कर देंगे कि दोबारा उस एनसीईआरटी को उठाने की नीड नहीं पड़ेगी। एक्चुअली प्रिपरेशन तो ऐसी होती है। अभी तक टेलीग्राम ग्रुप में अगर वो चीज़ें नहीं देखी, पढ़ी नहीं, देख लेना कैसे काम होते हैं। और चैनल को जरूर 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 सब्सक्राइब करिए। यूपी से लेके दिल्ली से लेके एनवीएस से लेके केवीएस से लेके सभी परीक्षाओं के लिए प्रिपरेशन यहाँ होगी। ईएमआरएस की जो वैकेंसीज आने वाली उसकी प्रिपरेशन होगी, dsssb के tgt sst के लिए और पीआरटी प्राइमरी के लिए बिल्कुल यहाँ पे क्लासेस होंगी। तो इसी प्रकार से चीज़ों को आसान बनाते हुए आगे बढ़िए। बहुत अभी इसके ऊपर आपको बड़ी बड़ी वीडियोस मिलेंगी, ये हो रहा है वो हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत सा बेसिक सा syllabus है और यकीन मानिए अगर इससे ही पेपर आता है तो बहुत अच्छा, बहुत अच्छा इसमें स्कोर करेंगे आप लोग। इसमें मुझे लगता है कि नब्बे क्वेश्चन अगर आते हैं तो ईजिली जो मेरी क्लास के थ्रू पढ़ रहा है, जो जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे थोड़ा ही पढ़ता था, पचहत्तर से अस्सी क्वेश्चन ईजिली सही करेगा वो। मैं लिख के दे रहा हूँ आपको बात ये, ठीक है, क्योंकि बहुत स्ट्रेट इन्होंने बनाई चीज़ें और बहुत अच्छा है किस तरह से चीज़ें हो ताकि स्टूडेंट को डेडिकेटेड तरीके से प्रिपरेशन करने का मौका मिले। नेक्स्ट वीडियो में आता हूँ, नेक्स्ट वीडियो कंटेंट के साथ भी होगी और हम जैसे हम टेलीग्राम ग्रुप में सीरीज चला रहे हैं वैसे इसको चलाते भी रहेंगे ताकि आप लोग निश्चित रूप से थोड़ा प्रेरित होकर आगे पढ़ने की कोशिश कीजिए। अल्टीमेटली पढ़ना तो देखो आपको ही है ना, आपके हिस्से की प्रिपरेशन कोई और नहीं करेगा और इस सच्चाई को जब तक जितना जल्दी जान जाएंगे उतना बढ़िया होगा। किसी को कितना भी गाली दे दीजिए, किसी को कितना भी दोषी ठहरा दीजिए, अपनी फेलियर का जिम्मेदार आप होते हैं। ठीक है, चलिए, thank you, bye bye.